Hello guys, welcome to my channel the education master. My name is Ahmed Hasan. I am master in physics. आज जो मेरा टॉपिक है उसका नाम है इंट्रोडक्शन टू physics. स्टूडेंट्स, मैं इस लेक्चर को आपको तीन पार्ट्स में समझाऊंगा। Number one, how physics started. Number two, what is physics. Number three, importance of physics. So let's start the video. Number one, how physics started. यहाँ सबसे पहले एक सवाल पैदा होता है कि physics कैसे स्टार्ट हुई थी, क्यों स्टार्ट हुई थी। अब मैं आपको बताता हूँ कि physics कैसे स्टार्ट हुई थी। आप जानते हैं, जब से इंसान इस दुनिया में आया है, इस दुनिया में उसने कदम रखा है, उसने सबसे पहले चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना शुरू किया है। किन चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना? हमारी ज़मीन को, हमारी ज़मीन में पाए जाने वाली हर एक चीज़ को, आसमान को, आसमान के ऊपर सितारों को, चांद को, सूरज को, गैलेक्सीज़ को, हर उस चीज़ को इंसान ने समझना और ऑब्ज़र्व करना शुरू किया है। सबसे पहले इंसान ने और इंसान के जो जहन में है वो क्वेश्चन रेज हुए हैं कि ये ज़मीन क्या है, आसमान क्या है, ये सितारे सूरज क्या है, ये क्यों हैं, किस लिए हैं, ये बड़े बड़े पहाड़, दरिया, समंदर, ये सब चीज़ें क्या हैं। इंसान के जहन में ये सवाल था, ये सूरज क्यों तलू होता है, कैसे तलू होता है, रात को तलू क्यों नहीं होता, और चांद वो रात को क्यों आता है, दिन को क्यों गरूब हो जाता है, यानी चांद की रोशनी हमें दिन को क्यों नज़र नहीं आती, और जो आसमान पर जो तारे हैं, ये सितारे हैं, ये कैसे खड़े हुए हैं, ये गिर क्यों नहीं जाते। यानी मेरे कहने का ये मतलब है, इंसान ने कायनात को, कायनात में पाने पाए जाने वाली हर इस चीज़ को ऑब्ज़र्व करना शुरू किया है। कैसे ऑब्ज़र्व करना शुरू किया है? अपनी सेंसेस की मदद से।
इंसान के जहन में कायनात के मुतालिक बहुत सारे सवालात थे। इंसान ये चाहता था मुझे किसी तरह इन सवालों का जवाब मिल जाए। अब इन सवालों के तमाम जवाब को ढूँढने के लिए, इनको फाइंड करने के लिए इंसान ने सोचना शुरू किया और सोचने के लिए उसने चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना शुरू किया। जब इंसान ने चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना शुरू किया, यूँ साइंस की इब्तदा हुई। साइंस की इब्तदा कैसे हुई? जब इंसान के जहन में बहुत सारे सवालात थे, उन सवालात के जवाब और आंसर्स के लिए इंसान ने अपनी सेंसेस की मदद से चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना शुरू किया। अब जब उसने ऑब्ज़र्व करना शुरू किया, अब उसने जो अपने जहन में हाइपोथीसिस और सपोज कर ली थी चीज़ें, अब उनके जवाब को ढूँढने के लिए इंसान ने मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिए। जब ऑब्जर्वेशंस और यूँ एक्सपेरिमेंट्स मिले तो फिर ये साइंस की इब्तदा हुई। और जानते हैं आप लोग, physics भी सबसे पहले तो साइंस ही तो थी। बाद में 19वीं सदी के बाद से ये साइंस नहीं, ये फिर physics में कन्वर्ट हुई। जब इंसान इस दुनिया में आया था, उसे ज़िंदा रहने के लिए खुराक, पीने के लिए पानी, रहने के लिए जगह की ज़रूरत थी। इंसान ने अपने आप को, चूँकि वो गारों में या जंगलों में रहता था, उसने जंगली जानवरों से बचाने के लिए अपने आप को पत्थरों का सहारा लिया, यानी कि वो जानवरों को जो कि जंगली थे उन्हें मारने के लिए अपने पत्थरों से या बड़ी बड़ी लकड़ियों से अपना सहारा लिया करता था। फिर इंसान ने जैसे जैसे वो मज़ीद तरक्की करता गया, अपनी प्रोटेक्शन के लिए अपने औजारों को मज़ीद एडवांस करता गया। फिर उसने क्या किया, मुख्तलिफ औजार बना लिए। लकड़ी के एक सिरे को इंतहाई नोकदार तलवार की तरह इंतहाई नोकदार बना दिया, जिससे क्या हुआ, उसने यूँ टूल बनाना सीखे। अब ये टूल वो कैसे और क्यों, किस लिए बना रहा है, लेकिन अब इसमें physics का क्या रोल है? जैसे मैंने आपको बताया, उसने लकड़ी के एक हिस्से को इंतहाई नोकदार बना दिया था। अब जैसे ही कोई जानवर उस पर अटैक करता था, वो इंतहाई ज़ोर से उस जानवर को मारने की कोशिश करता था। अब यहाँ physics कैसे इस्तेमाल हो रही है? अब जैसे ही वो इंतहाई ज़ोर से जानवर को मारता था, दरअसल उस टाइम उसकी वेलोसिटी या स्पीड्स हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती थी। उस तलवार में तो असर होता था या उस औजार में तो असर होता था, लेकिन वो जिस वेलोसिटी से मारा करता था, जितनी ज़्यादा उस औजार को वो वेलोसिटी या स्पीड से मारा करता था, उस औजार में उतना ही ज़्यादा इम्पैक्ट पैदा होता था। यानी कि उस वक्त भी, उस टाइम भी physics एप्लीकेबल थी, उस वक्त भी physics पैदा हो चुकी थी। इसी तरह उसे खुराक के लिए या खाना पकाने के लिए आग की ज़रूरत थी। पहले इंसान ने पत्थरों को रगड़ा, लेकिन बाद में उसने नए नए तरीके ढूंढे खाना पकाने के लिए, खाने को गर्म करने के लिए। उसने लकड़ी को एक हिस्से में सुराख किया, फिर उसको ज़ोर ज़ोर से, जिस तरह हम डिस्कवरी चैनल पे देखते हैं, उसे ज़ोर ज़ोर से चलाया या घुमाया, जिससे क्या हुआ, उस सुराख में जब हमने लकड़ी रख के उसे ज़ोर ज़ोर से घुमाया तो उसके अंदर प्रेशर पैदा हुआ। उस प्रेशर की वजह से फिर हल्की सी एक स्पार्क पैदा होती थी। फिर वो उसी स्पार्क को घास के तिनके वगैरह में इस तरह कर देते थे जिससे वो आग लग जाती थी। इस तरह इंसान ने मज़ीद, मेरा कहने का ये मतलब है, नए नए तरीके ढूंढने शुरू कर दिए। अब अब उसे रहने के लिए जगह की ज़रूरत थी। पहले वो गारों में रहता था, फिर उसने लकड़ियों का घर बनाना सीखा। फिर जैसे जैसे वो तरक्की करता गया, साइंस की फील्ड में आगे बढ़ता गया, उसने मॉडर्न तरीके अपना लिए। यूं साइंस में मॉडिफिकेशन पैदा हुई। साइंस के अंदर बहुत ज़्यादा ब्रांचेस ने जन्म लिया, जिनमें से एक physics भी थी। यूं हम कह सकते हैं कि physics की इब्तदा उस वक्त से हुई जब से इंसान ने इस दुनिया में कदम रखा, उसने ऑब्जर्वेशन शुरू की, उसने एक्सपेरिमेंट शुरू किए। लेकिन स्टूडेंट्स, आपको एक बात याद रखनी चाहिए, उस टाइम इसको physics का नाम हरगिज़ नहीं दिया जाता था, बल्कि इस टाइम उसे साइंस कहा जाता था, या 18वीं सदी से पहले पहले तक इसे नेचुरल फिलासफी का नाम दिया गया। फिर जैसे इंसान ने मज़ीद इसमें तरक्की की, अब नेचुरल फिलासफी मज़ीद दो ब्रांचेस में अंदर तक डिवाइड हो गई। Number one physical sciences, number two biological sciences.
लेकिन फिर 19वीं सदी में फिज़िकल साइंसेस, जिनमें हम हर तमाम नॉन लिविंग चीज़ का स्टडी करते हैं, 19वीं सदी में इसे मज़ीद फाइव ब्रांचेस के अंदर डिवाइड कर दिया गया। Number one physics, number two chemistry, number three astronomy, number four geology, number five meteorology. Astronomy सितारों के मुतालिक, गैलेक्सीज के मुतालिक थी। जियोलॉजी ज़मीन के मुतालिक थी। मेट्रोलॉजी सीज़न या वेदर के मुतालिक थी। अब स्टूडेंट, मैं आपको अपने लेक्चर के नंबर टू पार्ट्स के बारे में बताता हूँ। दूसरे पार्ट का नाम है what is physics. हमने जो अब तक पढ़ा है वो था physics कैसे स्टार्ट हुई थी। अब हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है what is physics, कि physics क्या है। सबसे पहले मैं आपको इसकी definition के बारे में बताता हूँ, फिर थोड़ी सी एक्सप्लेन कर दूंगा इसको। Physics साइंस की वो ब्रांच है जिसमें हम मैटर, एनर्जी और इनके आपस में इंटरएक्शन को डिस्कस करते हैं या स्टडी करते हैं। Branch of a science in which we study matter, energy and their interactions called physics. इस definition में हमने दो वर्ड यूज़ किए थे, एनर्जी एंड मैटर। स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि ये एनर्जी और मैटर क्या होते हैं। सबसे पहले मैटर। मैटर हर वो चीज़ या थिंग जो इसका कोई मैस होता है, वॉल्यूम होता है और वो कोई स्पेस ऑक्यूपाई करती है, उसे हम मैटर कहते हैं। Matter is anything that has a mass which occupy volume or space called matter. Matter फिर सब्सटेंस भी हो सकता है और मिक्सचर भी। सब्सटेंस क्या है? मैटर का वो पार्ट या पीस जो कि प्योर फॉर्म में होता है उसे सब्सटेंस कहते हैं, और मिक्सचर मैटर का वो पार्ट या पीस जो कि इम्प्योर फॉर्म में होता है उसे मिक्सचर कहते हैं। फिर मिक्सचर होमोजीनियस भी होता है और हेट्रोजीनियस भी। मैटर की क्या एग्जाम्पल है, अब मैं आपको वो बताता हूँ। इस दुनिया की हर वो चीज़ जिसका कोई मैस है वो मैटर की एग्जाम्पल है। क्यों? ज़ाहिर बात है जिसका कोई मैस होगा वो उसका कोई वॉल्यूम भी होगा, वो कोई स्पेस भी ऑक्यूपाई करेगा। तो इसका मतलब हुआ हर दुनिया की चीज़ जिसका कोई मैस है वो मैटर की एग्जाम्पल है। क्या इंसान भी एक मैटर की एग्जाम्पल है? जी हाँ, इंसान भी एक मैटर की एग्जाम्पल है।
स्टूडेंट्स, हम जानते हैं कि मैटर तीन फॉर्म में होता है। Number one solids, number two liquids, number three gases. Energy क्या चीज़ होती है? Ability of a body to do work called energy. क्या? Ability of a body to do work called energy. इसका क्या मतलब है? यानी हर किसी बॉडी के अंदर या हर किसी चीज़ के अंदर जितनी भी काम करने की जो सलाहियत होती है, हम कहते हैं ये उसकी एनर्जी है। एनर्जी फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी हो सकती है, मैकेनिकल एनर्जी भी, हीट भी। हीट क्या है? हीट भी एनर्जी के एक टाइप है। अब हम लेक्चर के थर्ड पार्ट को डिस्कस करते हैं, जो कि है इम्पोर्टेंस ऑफ physics, यानी कि physics की हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में क्या अहमियत है। स्टूडेंट्स, इस दुनिया में तकरीबन कोई भी ऐसा डिवाइस, इंस्ट्रूमेंट या कोई ऐसी चीज़ तकरीबन इम्पॉसिबल है जिसमें physics के लॉज या रूल्स इस्तेमाल नहीं हो रहे। जैसा कि हम खुद पे अप्लाई करते हैं, हम सांस जो ले रहे हैं, हमारे सांस लेने में भी physics के लॉज इस्तेमाल हो रहे हैं। कैसे? जब हम सांस लेते हैं तो हमारा वॉल्यूम ज़्यादा होता है और प्रेशर कम होता है, जिसकी वजह से हम इनहेल करते हैं। और जब हम एक्सहेल करते हैं तो हमारा प्रेशर ज़्यादा होता है और वॉल्यूम कम होता है। अब हम यहाँ पे बॉयल्स लॉ को अप्लाई कर रहे हैं। बॉयल्स लॉ क्या है? Volume is inversely proportion to pressure, यानी जब वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर कम होगा, जब प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम कम होगा। यूँ हम सांस लेने में भी अपना बॉयल्स लॉ अप्लाई कर रहे हैं। इसी तरह जब हमें कोई भारी चीज़ उठानी होती है तो हम पुली का इस्तेमाल करते हैं। क्या आपको पुली के बारे में पता है? उम्मीद है कि आपको पता होगा। अगर नहीं पता तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। जब हम कार चलाते हैं तो क्या उसमें लॉ ऑफ मैकेनिक्स इस्तेमाल नहीं हो रहे? जी हाँ, लॉ ऑफ मैकेनिक्स इस्तेमाल हो रहे हैं। लॉ ऑफ मैकेनिक्स क्या physics के लॉज नहीं हैं? इस तरह रेफ्रिजरेटर में लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स इस्तेमाल हो रहे हैं, जो कि लॉ ऑफ physics हैं। स्टूडेंट्स, हम जो कंप्यूटर यूज़ करते हैं या मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं या टेलीविज़न यूज़ करते हैं, हर चीज़ में, हर डिवाइसेस में, इवन एरोप्लेन, वॉशिंग मशीन, हर दुनिया की कोई चीज़, कोई ऐसा डिवाइस नहीं है जिसमें हम physics को अप्लाई ना कर रहे हों। कंप्यूटर और मोबाइल फ़ोन में कैसे होता है या टेलीविज़न में, इसमें इंटीग्रेटेड सर्किट या चिप होती है, जो कि इंटीग्रेटेड सर्किट होती है।
जो कि क्या है, इसमें भी physics है। इसी तरह जो हम इलेक्ट्रिसिटी, जैसे हमें वॉशिंग मशीन यूज़ करनी होती है, क्या वॉशिंग मशीन विदाउट इलेक्ट्रिसिटी से पैदा हो सकती है, चल सकती है? नहीं। अब इलेक्ट्रिसिटी, करंट, ये सब चीज़ें क्या हैं? ये सब physics ही तो है। इसी तरह आपने मुख्तलिफ एलईडीज़ देखी होंगी। एलईडीज़ में भी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स यूज़ हो रही है, जो भी, जो कि physics की एक ब्रांच है। इसी तरह जब हम पंखा चलाते हैं, उसमें जो कैपेसिटर होता है, ये भी तो physics ही तो है। हम मुख्तलिफ टीवी, टेलीविज़न, हर चीज़ में जो देखते हैं, इनमें छोटे छोटे इंटीग्रेटेड सर्किट्स होते हैं, छोटे छोटे आपने अक्सर देखा होगा रेजिस्टेंस लगे होते हैं। ये भी दरअसल physics के रूल्स को फॉलो करके बनाए जाते हैं। जब हम कमरे में एक कोने में परफ्यूम को स्प्रे करते हैं तो वो दूसरे कमरे में या कोने में फैल जाता है। क्या परफ्यूम का एक कोने से दूसरे कोने की तरफ फैलना डिफ्यूजन इन फ्लूइड्स नहीं है? बेशक ये डिफ्यूजन इन फ्लूइड्स है। इंसान तरक्की करते करते यहाँ तक पहुँच गया है कि उसने एटम बम पहले बनाया, अब उसने हाइड्रोजन बम बना लिया है। हाइड्रोजन बम हो या एटम बम हो, उसमें हम न्यूक्लियन, न्यूक्लियस या न्यूट्रॉन का जो होता है चेन रिएक्शंस देखते हैं। इसमें न्यूक्लियर physics इस्तेमाल हो रही है, जो कि physics ही की तो ब्रांच है। इन शॉर्ट, इस दुनिया में हार्डली कोई ऐसा डिवाइस होगा जिसमें physics के रूल्स इस्तेमाल नहीं हो रहे। स्टूडेंट्स, लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आखिर हम physics को स्टडी करते ही क्यों हैं? वाई टू study physics? हम क्यों स्टडी करते हैं physics को? क्या आप मुझे इसका आंसर दे सकते हैं? स्टूडेंट्स, हम इसलिए physics को स्टडी करते हैं क्योंकि physics के लॉस को अप्लाई करते हुए physics ने हमारी ज़िंदगी को बहुत इजी बना दिया है, आसान बना दिया है। विदाउट physics के हम ज़िंदगी का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इवन के जैसा कि मैंने आपको बता दिया है पहले भी, अगर physics हमारे सांस लेने में, हमारी ब्रीदिंग में इन्वॉल्व है, तो हम physics को कैसे इग्नोर कर सकते हैं? हम physics को कैसे स्टडी नहीं कर सकते? अगर हम physics को स्टडी ना करें तो हम तो कई सौ साल पीछे चले जाएंगे। इस दुनिया में हर चीज़ में कंप्यूटर का इस्तेमाल हो रहा है, मोबाइल फ़ोन्स का इस्तेमाल हो रहा है, टेलीविज़न्स का इस्तेमाल हो रहा है। हम कंप्यूटर को, टेलीविज़न को या मोबाइल फ़ोन्स को विदाउट इलेक्ट्रिसिटी के, करंट के यूज़ तो नहीं कर सकते। और इनमें मैंने आपको पहले भी बताया है कि एक चिप होती है जिसे हम इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं। हम गर्मियों में फ़ैन यूज़ करते हैं, उसमें कैपेसिटर होता है। तो हर जब चीज़ में physics लागू है, एप्लीकेबल है, तो हम physics को कैसे इग्नोर कर सकते हैं? इन शॉर्ट, हम physics को इसलिए स्टडी करते हैं क्योंकि जिन physics के लॉस को हम अप्लाई करते हुए नए नए इन्वेंशंस, डिवाइसेस बनाते हैं, उन्होंने हमारी ज़िंदगी को बहुत आसान बना दिया है। अगर हम physics को स्टडी नहीं करेंगे तो हम तो स्टोन एज में चले जाएंगे। That's it.